पूर ये स्रीवालाजी महाराजी की जैओ एक दुख्या बेटी जो संकटों ने बड़ी सता रखी थी कई बार वालाजी महाराजी के दरबार में गई लेकिन उसके संकट का निवार नहीं हुआ मां अंजनी के मंदिर में गई और मां के सामने हाद जोड़ के बैटगी कहने लगी के मां अपने लाल ने समझा पनुमान जी महाराज पाला जी महाराज को आदेश करो मेरे भी संकट का निवारन कर दे और हाद जोड़ के कैसे मां के सामने प्रार्थना कर रही है धिरी अपने लल्ला ने समझा ले संकट काटता नहीं अपने लल्ला ने समझा ले संकट काटता नहीं अपने लल्ला ने समझा ले संकट काटता नहीं मैं दुखिया जगते न्यारी खाता में दीपुर में आरी मैं दुखिया जगते न्यारी खाता में दीपुर में आरी मैं दुखिया जगते न्यारी खाता में दीपुर में आरी मेरे सिर्पे संकट भारी उदलने डाटता नहीं मेरे सिर्प संकट भारी उदलने डाटता नहीं अपडे लल्ला ने समझा ले संकट काटता नहीं अरदी तर खस लगा के मैं तो हारी नहीं पर्दी तर खस लगा के मैं तो हारी नहीं उपर तीन पाढ पैजा के खुशिया पाटता नहीं अपडे लल्ला ने समझा ले संकट काटता नहीं हुए ही हुए हुए है और हुए है मेरी काया करा निरोगी जिस्ता हो जाता लण दोगी मेरी काया करा निरोगी जिस्ता हो जाता लण दोगी परे ठीक बड़े बड़े रोगी किसे तैनाटता नहीं अपडे लल्ला ने समझा दे संकट कागता नहीं को मैं बालक याने याने हो रे मुश्किल टुपडे खाने को मैं बालक याने याने हो रे मुश्किल टुपडे खाने बागे लूट लूट के शाने संटे साथ ता नहीं को मैं बागे लूट लूट के शाने साथ ता नहीं अपडे लल्ला ने समझा दे संकट कागता नहीं मुश्किल टुपडे खाने जोग हो रहा से बालक पढ़ते खेटी दुएं याले किरसंते अपने लल्ला ने समझा दे संकट कागता नहीं अपने लल्ला ने समझा दे संकट कागता नहीं